हेलो class 6, जय माँ सरस्वती स्टूडेंट। सो स्टूडेंट, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना एक्सरसाइज 3.4। तो इससे पहले देख लेते हैं कि आज इस आ, हमारी एक्सरसाइज में होने क्या वाला है। तो इसमें हम common factor and common multiple के बारे में पढ़ने वाले हैं। ओके, सो सबसे पहले कॉमन फैक्टर और कॉमन मल्टीपल होता क्या है। तो कॉमन फैक्टर और कॉमन मल्टीपल तो दोनों में क्या है, दोनों है तो एक ही चीज़, ठीक है। तो देखो कॉमन मल्टीपल क्या होता है, अगर हमें किसी टू कोई टू नंबर्स दे दिए और उनका कॉमन मल्टीपल पूछ लिया, मीन्स उन दोनों नंबर में ऐसे कौन से मल्टीपल्स हैं, उन दोनों नंबर्स के ऐसे कौन से मल्टीपल्स हैं जो कॉमन है, या उन दोनों के उन दोनों नंबर्स में ऐसे कौन से फैक्टर हैं जो कॉमन हैं, जो एक जैसे दो दोनों में आते हैं, तो वही क्या है हमारा क्या कॉमन फैक्टर है। Okay, the two number having one has common factor are called co prime numbers. तो देखो, और जो हमारा वन होता है वो सबका क्या होता है, कॉमन फैक्टर एंड कॉमन क्या होता है, मल्टीपल होता है। ओके, तो देखो सबसे पहले हमारे यहाँ पे एक एग्जांपल दे रखा है, find the common factor 75, 60 and 210। तो ये इसका हमें क्या करना है, कॉमन फैक्टर करना है, ठीक है। तो देखो कॉमन फैक्टर, तो सबसे पहले हम किसके फैक्टर कर लेंगे, 75 के कुछ फैक्टर्स कर लेंगे। ओके, तो 75 के देखो 75 के कुछ फैक्टर्स हो जाएंगे। ओके, जैसे क्या होता है 75 मतलब फैक्टर वो होते हैं जिससे ये और अच्छे से मतलब डिवाइड हो जाए, हमें रिमाइंडर ज़ीरो मिले ऐसे। तो 3 से ये डिवाइड हो जाता है, 5 से डिवाइड हो जाता है, 15 से, 25 से एंड 75 से। और एक बात और, कोई भी नंबर जिसके टू टू जिसका क्या होगा, कोई भी नंबर होगा उसके टू फैक्टर तो होंगे ही, कौन कौन से, एक वो खुद होगा, एक वन होगा, उसका फैक्टर ये तो ज़रूर होता है, ठीक है। वन सभी का कॉमन फैक्टर होता है। एंड कॉमन मल्टीपल में क्या है, कोई भी नंबर खुद का कॉमन मल्टीपल होता है। ओके, और क्या होता है, कोई भी नंबर खुद का कॉमन फैक्टर होता है। ओके, because वो टू, अगर खुद से डिवाइड होगा तो ज़ीरो तो रिमाइंडर आएगा ही ना, तो कॉमन फैक्टर होता है। ओके, तो हमने लिख लिए सब, तीनों के हमने क्या लिख लिए, फैक्टर्स लिख लिए। ओके, ये हमने इसके फैक्टर्स लिख लिए। और फैक्टर हमेशा क्या होते हैं, फैक्टर कभी भी जो नंबर है उससे बड़ा नहीं होगा, छोटे ही होंगे। मल्टीपल क्या होंगे, मल्टीपल उससे बड़े ही होंगे, उससे छोटे नहीं होंगे। ओके, तो ये होता है, मतलब कॉमन फैक्टर होगा वो जो, जैसे हमें 75 पूछा, 75 से ऊपर उसके कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होंगे, और 75 से नीचे ही होंगे जितने भी उसके कॉमन फैक्टर होंगे। 75 से नीचे मतलब 75 से नीचे, 75 से ऊपर मतलब 76, और 75 से नीचे मतलब 74। तो 75 से नीचे हमारे क्या आता है, कॉमन फैक्टर आता है, और 75 से ऊपर हमारे क्या हो जाएंगे, 75 से ऊपर उसके कॉमन फैक्टर नहीं होंगे, हाँ उसके मल्टीपल आएंगे। ओके, 75 से नीचे उसके फैक्टर, 75 से ऊपर उसके मल्टीपल। ओके, तो सेम होता है। तो तीनों के हमने क्या लिख लिए, 75 के भी, 60 के भी और टू टेन के भी, ओके, टू हंड्रेड टेन के भी, ओके। सो फिर उसमें देखना है हमें कॉमन, कॉमन फैक्टर, जैसे कि नाम ही उसका क्या है, नेम है उसका कॉमन फैक्टर। तो कॉमन मतलब जो तीनों में क्या आता हो, तीनों में वो आता हो, कॉमन आता हो तीनों में। तो देखो वन, वन तो सब में आता है, ओके, वन आ गया। अब देखो टू आ रहा है क्या, इसमें तो टू है ही नहीं, तो ये तो नहीं है। थ्री इसमें है, इसमें भी है, इसमें भी है, यस ये है। फाइव इसमें है, इसमें भी है, इसमें भी, यस फाइव भी होगा। फाइव के बाद इसमें फिफ्टीन है, देखो फिफ्टीन है क्या इसमें, सबसे पहले वाले जिसमें सबसे कम है ना हमारे क्या उसके फैक्टर, वो वाले को देखना है हमें। फिफ्टीन है, फिफ्टीन इसमें भी है, इसमें भी, यस फिफ्टीन भी है। ट्वेंटी फाइव इसमें है, इसमें है, नहीं है, इसमें है, नहीं, इसमें तो है, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, तो हमारे का ट्वेंटी फाइव भी नहीं। तो देखो दस common factor of seventy five, sixty and two hundred ten are one, three, five and fifteen. तो सेम ऐसा करेंगे, ओके। एंड देखो find the common multiple of three, four and nine. देखो इसका हमें मल्टीपल फाइंड करना है। मल्टीपल क्या होता है, उस वो नंबर और उससे बड़े होंगे, ओके। तो इस थ्री के मल्टीपल यानी मल्टीपल मतलब जो उसके टेबल में आते होंगे, ओके। तो देखो मल्टीपल क्या हो जाएंगे थ्री के, तो उसकी टेबल लिख लो, ठीक है, टेबल लिख लो, उसमें थ्री थ्री ऐड करोगे तो जो मतलब डिवाइड हो जाएगा थ्री से अच्छे से, वही, ठीक है। और ऐसी फोर के लिख लो, फिर कॉमन मल्टीपल उनमें से कॉमन देख लो क्या आ जाएगा। देखो इन तीनों में कॉमन है हमारे three six, three six seven two one zero eight, मतलब ये थ्री सिक्स सेवन टू, ये thirty six seventy two one hundred eight, तो ये हमारे इन तीनों में क्या है, कॉमन है। तो अब देखो हम चलते हैं एक्सरसाइज पे, हम देखते हैं इसको अपने, अपने इसे करके देखते हैं कैसे होगा। फाइंड द कॉमन फैक्टर, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, कॉमन फैक्टर फाइंड करना है। देखो एक्सरसाइज हमारी क्या है थ्री पॉइंट फोर, तो थ्री पॉइंट फोर हमने डाल लिया, ठीक है। तो ये हो गया, और यहाँ पे क्या होगा, तो फाइंड कॉमन फैक्टर फाइंड करना है हमने ट्वेंटी एंड क्या है हमारे पास ट्वेंटी एट, इसके हमने कॉमन फैक्टर। तो सबसे पहले देखते हैं ट्वेंटी, ट्वेंटी के फैक्टर देखते हैं, हाँ ट्वेंटी फैक्टर, ट्वेंटी फैक्टर देखते हैं क्या क्या होंगे। देखो वन तो होगा ही, सबका फैक्टर होता है वन, ठीक है, वन सबका फैक्टर होता है, वन हो गया और खुद हो गया, वो जो होता है हमारे पास ट्वेंटी, मतलब ट्वेंटी या कोई भी नंबर वो खुद और वन से क्या होता है मल्टी, क्या होता है फैक्टर हो, फैक्टराइज होता है, ओके। तो ट्वेंटी और वन तो होंगे ही, ठीक है। उसके अलावा देखो टू से हमारा ये डिवाइड होता है अच्छे से, हाँ होता है, थ्री से होता है, थ्री से नहीं होता, फोर से होता है, होता है, फाइव से होता है, होता है, ठीक है। उसके बाद सिक्स से होता है, नहीं होता, सेवन से होता है, नहीं होता, एट से होता है, नहीं होता, नाइन से होता है हमारे, येस नाइन से होता है, नाइन से नहीं होता, टेन से होता है, येस टेन से होता है, तो टेन उसके बाद इलेवन ट्वेल्व से नहीं होता, फिर सीधे ट्वेंटी से होता है, ओके। तो ये हमारे हो गए ट्वेंटी के फैक्टर, ओके। अब देखो ट्वेंटी एट के फैक्टर्स देखते हैं क्या क्या हो जाएंगे, वन और ट्वेंटी एट तो होगा ही, हमने कहा था, कहा था ना हमने, तो देखो अब इसके बाद वन और ट्वेंटी एट, ये ट्वेंटी एट है, थोड़ा एट थोड़ा टेढ़ा सा हो गया, तो ट्वेंटी एट तो आएगा, ठीक है। उसके बाद टू से होगा सम, इसके स, वो क्या है हमारे पास लास्ट में जो हमने अभी पहले इससे पहले वो पढ़े थे, रूल्स पढ़े थे ना कि वो डिविजिबल है या नहीं, इसके लास्ट में एट है तो टू से होगा। और थ्री से देखो, थ्री से नहीं है, थ्री एट प्लस टू हमारा क्या हो जाता है इलेवन, इलेवन है क्या हमारा थ्री से डिवाइजर डिविजर मतलब डिवाइड होता है, नहीं होता है। अब देखो थ्री से नहीं है, फोर से है, येस फोर से है, फोर से ये एट हमारा डिवाइड होता है ना, तो हाँ ये फोर से है। फाइव से है, नहीं फाइव से नहीं है, ज़ीरो और फाइव इसके लास्ट में नहीं है, ठीक है। सिक्स से है हमारा, नहीं है सिक्स से भी, सिक्स भी नहीं है। सेवन से है, हाँ सेवन से है। एट से है, नहीं नहीं है। नाइन से है, नहीं है। टेन से है, नहीं है। इलेवन से है, नहीं। ट्वेल्व से नहीं, बस इतने ही है इसके। तो अब इनमें से हमें क्या करना है, इन दोनों में से ट्वेंटी एंड ट्वेंटी एट का क्या कॉमन कॉमन फैक्टर, दोनों में कॉमन चीज़ें देख लो। सबसे पहले क्या है, वन, वन सबका आता है, वन आ रहा है सब में, दोनों में आ रहा है ना, one and one, one one आ रहा है, ठीक है। अब देखो उसके बाद ट्वेंटी एट ट्वेंटी, ये तो अलग अलग हो गए, ठीक है। टू आ रहा है दोनों में, यस आ रहा है, टू आ रहा है। फोर आ रहा है दोनों में, यस फोर आ रहा है। तो ये इसके क्या हो गए कॉमन फैक्टर, जो इन दोनों में आ रहे क्या हो गए वो ये दोनों, ये तीनों हो गए, ठीक है। तो ये इसके क्या है कॉमन फैक्टर है, ओके। ऐसी नेक्स्ट में हम देखेंगे जैसे फिफ्टीन एंड ट्वेंटी फाइव है, सेम है, सेम ऐसे उसके भी फैक्टर देखना है कि किससे डिवाइड हो रहा है, ओके। तो सेम है इनको करेंगे। Find the common, find the common factor of, तो इनमें भी कॉमन फैक्टर हमें फाइंड करना है। देखो four and eight and twelve, तो देखो फोर हमारा क्वेश्चन ही कर लेते हैं हम, फोर एट एंड ट्वेल्व इसमें करना है। तो पहले सबसे पहले फोर के देख लेते हैं हम फैक्टर क्या क्या होता है। वन हो गया, फोर हो गया, टू हो गया, ओके। वन फोर टू ही तो होगा, उससे मल्टीपल नहीं, फैक्टर करना है। फैक्टर हमेशा क्या होता है उससे ही छोटा, तो यही होता है। एट के देख लो क्या क्या है, वन है, ठीक है, एट तो वन तो सबका होता है और एट हो गया, और क्या होता है, और क्या होता है हमारे पास, फोर वन हो गया, एट हो गया, फोर और किससे होता है, टू से होता है, और किससे होता है, फोर से, फोर टू जो एट होता है ना, और उससे उसके बाद क्या होता है, फाइव से नहीं होता, सिक्स से नहीं होता, सेवन से नहीं होता, एट तो आ ही गया, ठीक है। अब देखते हैं ट्वेल्व के देखते हैं ऐसी, ट्वेल्व के क्या क्या हो जाएंगे हमारे, वन तो आता है और ट्वेल्व दोनों में आएगा, ठीक हो गया। उसके बाद क्या है, ट्वेल्व में फिर किससे होता है, टू से होता है, फोर से होता है और थ्री से भी होता है हमारा, और किससे होता है, सिक्स से होता है, एट से होता है, नहीं होता। तो ये हमारे इसके हैं। तो कॉमन कॉमन फैक्टर फैक्टर देखो इसको क्या क्या है? कॉमन फैक्टर क्या है? वन आ गया, ठीक है, सब में वन है। टू सब में है, यस टू भी सब में है। ये तो अलग है ना, देखो तीनों के तीनों। टू टू भी है सब में, ठीक है, वन आ गया, टू आ गया, उसके बाद थ्री है सब में, नहीं है, फोर है, यस, वन, टू, थ्री, तो क्या है हमारा फोर भी, यानी इसके कॉमन फैक्टर क्या हो गए, फोर और टू, फोर, वन, फोर और टू इसके क्या है हमारे कॉमन फैक्टर है, ठीक है, सेम फ़र्स्ट वाले क्वेश्चन की तरह है, ओके। अब देखो ये है हमारे पास नेक्स्ट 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 हमारे पास है मल्टीपल। मल्टीपल मल्टीपल में भी हमें सेम एज करना है, तो सिक्स का, सिक्स की टेबल में के आगे तक हमें लिख लेने हैं, ट्वेल्व की टेबल आगे तक लिखनी है, एटीन की टेबल लिख, जैसे इसमें टू इनके सिक्स और एट के, देखो सिक्स और एट के मल्टीपल, सिक्स और एट, ठीक है। तो सबसे पहले देख लेते हैं सिक्स के, हमारा एक क्वेश्चन है, ठीक है, सिक्स के मल्टीपल देख लेते हैं। तो सिक्स के मल्टीपल हमारे क्या क्या हो जाएंगे, सिक्स सिक्स, एक तो सिक्स हो जाएगा, सिक्स के बाद twelve, eighteen, twenty four, so on होंगे, ओके। ऐसी एट के क्या हो जाएंगे हमारे, एट, ट्वेंटी फोर, ये हो जाएगा। अभी इसके आगे जो भी टेबल में, तो इन सब में जो कॉमन होंगे वो हो जाएंगे क्या हमारे कॉमन मल्टीपल। जैसे इसमें क्या है देखो, इन दोनों में अभी तक क्या आ रखा है कॉमन हमारा ट्वेंटी फोर, इन दोनों में कॉमन आ रखा है, तो ये एक हो गया हमारा। तो ऐसे ही जितने भी आएंगे क्या हो जाएंगे हमारे कॉमन मल्टीपल हो जाएंगे, ठीक है। सो आगे देखे हैं, आगे देखो लिख रखा है write the numbers less than hundred which are the common multiple of three and four. तो हंड्रेड से छोटे जितने भी हमारे पास नंबर है वो उसमें क्या करना है, थ्री और फोर के मल्टीपल फाइंड करना है, ठीक है। तो इसको हम कल देखेंगे, ओके। अब देखो नीचे भी हमारे पास क्या है, को प्राइम नंबर, तो क्रो को प्राइम नंबर हम कल पढ़ेंगे। Thank you guys.